इनको प्रोस्टेट की प्रोब्लम थी इसके वाज़े से इनको यूरिन ने पास हो रहा था और वो बहुत ज्यादा हो गिया था जब अपोलो आये थे तो हमको डॉक्टर आधित कुमार्श शर्मा जी ने देखा था बहुत ही बढ़िया डॉक्टर ने वो उनको यूरिन से continuous blood discharge हो रहा था किड्नी दोनों ही failure में थी यूरिन output और नोस ना के बराबर था evaluation में पाया गया कि उनकी एक right side की किड्नी में 7 cm का काफी बड़ा tumor है इसके अलावा उनको prostate संबंदित, prostate enlargement संबंदित problem भी थी जिसकी वज़े से urine obstruction हो रहा था प्रोस्टेट का size भी उनका 190 gram था नॉर्मल व्यक्ति में प्रोस्टेट का size 15-20 gram होता है तो उनोंने surgery के लिए बोला कि surgery करा लेंगे तो जल्दी सही हो जाएंगे उनका kidney का हमने partial nephraक्मी किया लेप्रोस्कोपिक विधी से इसमें कोई बड़ा कर्ट या चीरा नहीं लगा और tumor को margin लेते हुए completely clear कर दिया गया एक हफते के बाद में दुबारा से उनको admit करके प्रोस्टेट का laser विज़े दौरा लेजर टेकनीक का ये फाइदा है कि इसमें bleeding बहुत ही minimal होती है और patient को जादा समय admit रखने की जुरूरत नहीं पड़ती है होलैप के बाद उनको दो दिन बाद discharge कर दिया गया अभी patient पूरता स्वस्त है उनको urine सम्मंदित problem भी सही हो गई है patient अभी कोई dialysis पे नहीं है thank you doctor saab doctor का nature भी बहुत बढ़िया और वो खुद भी बहुत बढ़िया वेक्रिछ के इंसान है